हेलो फ्रेंड्स गुड आफ्रनोन वेल्कम बैक तो माई चैनल अभी बज रहे हैं चार शाम के और यह हो रही है इसल के पहली बारिश तो चलिए फ्रेंड्स बारिश के मौसम में बनाते हैं जट पेट पौहा रेसिपी यह पौहें बिगे हुए और कोत्मी डाल दी है मैं उसमें काटके राई जीरा और सौफ है थोड़ी थोड़ी अरी मिर्च प्याच और आलू कटे हैं कच्चे और थोड़ी से रोस्टेड क्योंकि पौहें पहले से बिगी हुए हैं प्रिप्रेशन कर चुके हैं तो जल्दी से बन जाएगी और बिच में मेरा थोड़ा सा वीडियो मिस हो गया है क्योंकि कैमरा डाउन हो गया था और मैंने ध्यान नहीं रखा तो सौरी फॉर दैट तो यह देखिए कुछ नहीं कर होड़ी देखिए और इहां पोहें में सब कुछ मिला लिया है हलदी नमक शकर और इसे डख कर ठोड़ी सी देर हम कुक करएंगे जब तक कि आलु गलना जाए उसके बाद हम नसी थोड़ी सी लाल में लामे चाहाद कहाफ चमच, हलभी डालेंगे क्योंकि हल्दी हमने पोहे में भी डाल दी थी अब इसे मिक्स करके थोड़ी देर ढगेंगे ताकि मसाला एक दूसरे से अच्छी तरह मिल जाएं थोड़ी दिर से ढग देंगे मसालों को अच्छी तरह कुक होने देना बहुत ज़रूरी है यहां में दो मिनिट बतारी उपर दो मिट नहीं लगेंगे बहुत ही जल्दी यह मसाले मिक्स हो जाएंगे और करीबं 20-30 सेकंड में हम इन मसालों को फिर से मिक्स करेंगे यह देखिए शायद 20-30 सेकंड हुए होंगे अब इस मसाली को मिक्स करके हम इसमें डाल देंगे पोहें और फिर पोहों को भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और पोहें इसी चीज है ऐसा नाश्टा है जो बहुत ही जल्दी बन जाता है अगर आपको जटपट कुछ खाना है तो बहुत जल्दी इजली बन जाता है अब पोहें को हम थोड़ी देर और ढखेंगे ताकि यह अच्छे से भाप में हो जाएं तो चलिए इन्हें ढख देते हैं फिर यह खाने के लिए रेडी हो जाएंगे और एक बार ढखने के बाद हम इसे फिर से खोल कर एक बार मिक्स करेंगे और फिर यह तैयार हैं तो यह देखिए हमारे पोहें खाने के लिए तैयार हैं आप भी खाली चीए तो देखिए अभी भी बारिश डुक नहीं रही है अभी भी चल रही है लगबक एक गहंटा हो चुका है वारिश होते होते और पहली बारिश अगर अच्छे से हो जाए तो गर्मे भी थोड़ी कम हो जाती है तो आईए मैं इस तरफ से भी आपको बताती हूँ बारिश का नज़ारा तो बाई फ्रेंड्स